हेलो एवरीवन, मैं अभिलाषा शर्मा आपके अपने चैनल अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम गेहूँ के आटे से ही एक बहुत बढ़िया नाश्ता बनाने जा रहे हैं और वो नाश्ता है आलू पैकेट्स। इसे बनाना बहुत सिंपल है, ये बहुत टेस्टी भी लगता है। तो चलिए हम आज तैयार करते हैं आलू पैकेट्स बनाना। तो आलू पैकेट्स बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप गेहूँ का आटा ले लिया है। आप एक कोई बड़ा बाउल ले लीजिए और बड़े बाउल में आप दो कप गेहूँ का आटा लीजिए। आटे को मैंने छान लिया है और आधा कप आप मैदा ले लीजिए, यानी कि दो कप गेहूँ का आटा और आधा कप मैदा। वन फोर चम्मच में यहाँ पे नमक डाल रही हूँ। वन फोर चम्मच से भी बहुत कम, यानी कि एक चुटकी बेकिंग सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा। और इन सब सामान को हम मिक्स करेंगे। और अब हम क्या करेंगे कि वन फोर चम्मच यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है, वो हम इसमें डालेंगे और इसे हाथ से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। और अब हम क्या करेंगे कि इसका आटा लगा करके तैयार करेंगे। तो हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते रहेंगे, थोड़ा सा पानी और डालेंगे। आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और इसका एक सेमी सॉफ्ट डो बना के तैयार करें। तो ये देखिए, हमने आटा लगा लिया है। ये देखिए, ये इस तरीके का आटा आप लगाएँ। रोटी से थोड़ा सा टाइट और कचौरी और समोसे से थोड़ा सा ढीला आटा। तो ये आटा हमने लगा लिया है। और अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा तेल लगा करके और आटे को हम रेस्ट के लिए रख देंगे। और अब इसे आधा घंटा रेस्ट के लिए रख देंगे। और तब तक आटा रेस्ट कर रहा होता है, तब तक हम इसकी स्टफिंग बना करके तैयार करते हैं। स्टफिंग तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने गैस ऑन कर ली है और एक फ्राई पैन गैस पर रख दिया है। और हम क्या करेंगे कि एक बड़ा चम्मच हम तेल का लेंगे। तेल गरम हो गया है तो हम सबसे पहले राई डालेंगे। तो राई पक गई है। हमने यहाँ पे एक प्याज लिया है जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है। तो प्याज हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो गया है तो हम इसमें एक तो हमने यहाँ पे एक हरी मिर्च ली थी, उसको भी हमने बारीक काट लिया है।
आप यहाँ पे लहसुन अगर पसंद करते हो तो लहसुन भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे लहसुन नहीं डाला है और अब प्याज को अच्छी तरीके से भून लें। तो यहाँ पे देखिए प्याज भून गए हैं। मेरे पास यहाँ पर रेड शिमला मिर्च थी तो मैंने रेड शिमला मिर्च डाल दी है। आपके पास हो तो आप ज़रूर डाल दें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी कैप्सिकम थी तो वो भी मैंने डाल दी है। फ्लेम को मीडियम ही रखें और इसे हल्का मुलायम होने तक भून लें। आपके पास अगर और कोई सब्ज़ी हो तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मुलायम हो गई है। हमने यहाँ पे एक बड़ा सा टमाटर लिया था, उसको हमने बारीक काट लिया है। टमाटर भी हम डाल दें और टमाटर के साथ ही हम यहाँ पर वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पे मोटे धनियों को मैंने आधे आधे टुकड़ों में तोड़ लिया था। फ्लेम को मीडियम ही रखें, नहीं तो सब्ज़ियाँ जल सकती है। यहाँ पर मैं रेड चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। आपको अगर रेड चिली फ्लेक्स पसंद हो तो डालें, नहीं तो चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा चाट मसाला मैं डाल रही हूँ। चाट मसाला अगर आपके पास नहीं हो तो आप यहाँ पे अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। और अब हम इसमें नमक मिलाएँगे। वन फोर चम्मच यहाँ पे मैंने नमक लिया है। इन सभी मसालों को हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये डिश बहुत ही टेस्टी बनती है। तो प्याज, टमाटर और पत्ता गोभी अच्छी तरीके से भून गई है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा आलू लिया है, जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है। तो हम इस आलू को इसमें मिक्स करेंगे। आप यहाँ पे आलू की जगह और भी सब्ज़ियाँ ले सकते हैं और उनकी स्टफिंग बना सकते हैं, पनीर भी ले सकते हैं। आपको जो पसंद हो आप उन्हीं चीज़ों की स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। वन फोर चम्मच यहाँ पर मैंने गरम मसाला लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है इस डिश में। तो ये देखिए, इन सारे मसालों को हम अच्छी तरीके से भून लेते हैं। और लास्ट में हम क्या करेंगे कि बहुत सारा हरा धनिया हम इसमें मिलाएँगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और हमारी स्टफिंग तैयार है, हम फ्लेम को बंद कर देंगे। जब तक स्टफिंग ठंडी होती है, हमें क्या करना है कि हम आटे को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, आटा अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा ऑयल वापस से हाथ पे लेंगे और इस आटे को हम अच्छी तरीके से एक बार वापस से मसल लेंगे। ये देखिए, हमने आटे को अच्छी तरीके से मसल लिया है और इसका थोड़ा सा पीस हम अलग रखेंगे और इस आटे की हम छोटी छोटी लोइयाँ बना के तैयार करेंगे। इस तरीके से हम इसकी गोल लोई बना लेंगे। तो हम क्या करेंगे कि हमने एक बार चार लोई बना ली है। अब थोड़ा सा ऑयल हम प्लेटफॉर्म पे डालेंगे और एक आटे की लोई लेंगे। थोड़ा सा तेल का हाथ हम बेलन पे भी लगाएँगे और इसकी एक पूड़ी बनाएँगे। थोड़ी बड़ी सी हम पूड़ी बनाएँगे। ये हमने पूड़ी बना ली है और अब हम क्या करेंगे कि इसकी सारी गोलाई पर उंगली से पानी लगा देंगे और थोड़ी सी स्टफिंग हम इसके अंदर रखेंगे, बीचों बीच रखेंगे। इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, यहाँ पे लाके फोल्ड कर देंगे और इस वाले पोर्शन को भी हम यहाँ पे लाके फोल्ड करेंगे। हल्के से हाथ से प्रेस करते हुए हम इसे दबा देंगे और अब हम इधर से इसको भी फोल्ड करेंगे। थोड़ा सा हम इसे खींचते हुए यहाँ पे लाके फोल्ड कर देंगे। हाथ से आप हल्के हल्के हाथ से प्रेस करते हुए इसे चिपका दीजिए और अब इसे हल्के हाथ से उठाइए। ये देखिए बन गया पैकेट। तो इस तरीके से हम पैकेट बना लेंगे। और हमने जो यहाँ पे थोड़ा सा आटा रखा था, इसका भी हमें क्या करना है कि हम यहाँ पे ग्रीन फ़ूड कलर लेंगे और हम आटे में मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, मैंने ग्रीन कलर से इसे कोट किया है। आप चाहो तो रेड, ऑरेंज, कोई भी कलर जो भी आपको पसंद हो, आप बना करके रख सकते हैं। तो हम इसको भी बेलेंगे। तो इसकी भी हम एक पूड़ी बेल लेंगे और हम क्या करेंगे कि एक चाकू से हम इसकी इस तरीके से स्टिक तैयार कर लेंगे। जिस स्ट्रिप को हम उठाएँगे, उसके पानी लगा लेंगे और एक पार्सल हम लेंगे कि इस तरीके से पैक कर देंगे। उंगली पे पानी लगाते हुए हम इसे पैक करेंगे और अब ये दूसरी स्टेप उठाएँगे और इसे तरीके से पैक करते हुए और इसे भी थोड़ा सा पानी लगा के हम हल्का सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर पैकेट बनके तैयार है। है ना बहुत सुंदर पैकेट? तो इस तरीके से हम सारे पैकेट्स बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इतने पैकेट्स तो बना लिए हैं और हम इनको तलते हैं जब तक हम और दूसरे पैकेट बना के तैयार करेंगे। तो इनको तलने के लिए यहाँ पर मैंने तेल को जब मैंने बनाना स्टार्ट किया था उसी टाइम पर कढ़ाई में डाल करके और गर्म होने के लिए रख दिया था। तो हमें इनको तलने के लिए मीडियम हॉट तेल चाहिए। तो ये अब तक तो काफ़ी तो ये अब तक मीडियम गर्म हो गया है। आप इस तरीके से हाथ ले जाते हुए देख सकते हैं कि ये है, हाथ पर अच्छी हीट आ रही है। तो इसका मतलब हमें इतना ही तेल गरम चाहिए। और फिर भी अगर आपकी समझ में नहीं आए तो आप थोड़ा सा आटा डाल के देख लीजिए। ये देखिए धीरे धीरे बबल्स आ रहे हैं। तो हमें भी इसी तरीके का गरम तेल चाहिए। तो हम इन पैकेट्स को तेल में डालेंगे। एक बार आपकी कढ़ाई में जितने पैकेट आए, आप उसी हिसाब से ही डालें। तो हम इनको धीरे धीरे तलने देते हैं। ये धीरे धीरे आँच पर जब तक तलेंगे, हम दूसरे पैकेट्स बना के तैयार कर लेते हैं। अब हम इसको पलट देंगे।
वाह अच्छा ब्राउन कलर हो रहा है हल्का हल्का। और इसी तरीके से पलटते हुए हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ़ से ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और बाकी के बचे हुए सारे पैकेट्स हम तल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे सारे पैकेट्स बन के तैयार हैं, है ना? बहुत ही अट्रैक्टिव, बहुत ही सुंदर समोसा कचौरी भी इसके आगे फेल है। एक बार अगर आप बना करके अपने बड़ों को और अपने बच्चों को खिला दिए तो बच्चे समोसा और कचौरी खाना भूल जाएँगे। आप घर में इस तरीके से आलू पैकेट्स तैयार कीजिए, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अट्रैक्टिव चीज़ है ये। आप चाहो तो इसका थोड़ा सा और डेकोरेशन कर सकते हो, जैसे कि सॉस की एक एक बूंद डाल दीजिए, बहुत सुंदर बनेगा ये। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी रेसिपी आपको? अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फिर फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.